हेलो ऑल ऑफ यू, जो आज टॉपिक हम लोग रिवाइज करने जा रहे हैं that is accounting standard 3 cash flow statement. So बहुत ही सिंपल है ये accounting standard 3 that is cash flow statement, और फुल फ्लेज इस पे क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जामिनेशन में 10 नंबर के लिए, 12 नंबर के लिए। सो, पहले हम लोग ये समझते हैं कि what do mean by cash and cash equivalent, और फिर आगे इसके बारे में अपन बात करते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज, हम लोगों को लगता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सिर्फ होता है हमारा profit and loss account, balance sheet और नोट्स अकाउंट। नहीं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आप लोगों का कैश फ्लो स्टेटमेंट भी कवर होता है, लेकिन फर्क ये है कि बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को फॉर्मेट डील करता है कंपनीज एक्ट का शेड्यूल 3, लेकिन कैश फ्लो स्टेटमेंट को कौन बताता है? एएस 3 में हमको आना पड़ता है कि कैश फ्लो स्टेटमेंट का फॉर्मेट कैसा होगा। तो पहले हम लोग ये बात करते हैं कि what do mean by cash and cash equivalent. तो कैश आपका इंक्लूड करता है, फर्स्ट ऑफ ऑल कैश का मतलब क्या होता है, एएस 3 ने जो डिफाइन किया, cash in hand and demand, demand deposit with bank. तो आपके ऐसी कोई डिपॉजिट जो बैंक में demand deposit means we can withdraw it any time, that is cash. और कैश इक्विवेलेंट को कहते हैं कि कैश इक्विवेलेंट का मतलब होता है कि short term highly liquid investment that are readily convertible into known amount and of cash and insignificant risk of value change. तो कहते हैं कि एक एकदम हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट है जो कि कन्वर्टेबल है known amount of cash. What is it mean कि हमको ये पता है कि जो कैश में कन्वर्ट होगा तो कितना अमाउंट हमको मिलेगा, और इनसिग्निफिकेंट मतलब नहीं के बराबर उसका रिस्क, उसकी वैल्यू चेंज होने वाली नहीं है। अब securities with maturity period of 3 month और less from the date of acquisition, और उसकी डेट ऑफ एक्विजिशन से उसकी मैच्योरिटी डेट 3 महीने या उससे कम होती है, उसको कैश इक्विवेलेंट हम लोग कहते हैं। अभी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अब आप इस चीज को समझिए तो बॉक्स जो मैंने यहाँ पे बनाया, ठीक है, आपके रैपिड जिसमें पेज नंबर 118 है, तो ये जो आपका बॉक्स यहाँ पे बना हुआ है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अभी आपसे क्या कह रहा है कि इस बॉक्स में यहाँ पे <clears throat> इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने एक्टिविटीज को 3 कैटेगरी में बांटा है, एक है ऑपरेटिंग एक्टिविटी, एक है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी और एक फाइनेंसिंग एक्टिविटी। क्यों ये वैसे कैश फ्लो स्टेटमेंट क्यों बनाते? क्योंकि हम ये चाहते हैं कि यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये चाहते हैं कि हमको एक्टिविटी वाइज पता चले कि कौन सी एक्टिविटी कैसे परफॉर्म कर रही है। तो वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो सकती है, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग, ये तीनों एक्टिविटी क्या हम लोग इसको रिवाइज करेंगे। लेकिन ये इंपॉर्टेंट चीज है कि जो बॉक्स के अंदर आपको यहाँ पे जो दिख रहा है that is cash and cash equivalent. What does it mean कि आपका फ्लो होना चाहिए, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का फ्लो होना चाहिए, इनफ्लो या आउटफ्लो, पैसा आ रहा है या जा रहा है, लेकिन वो इस बॉक्स के बाहर होना, कि मतलब हो सकता है कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आपका पैसा आ रहा है ये उसके लिए जा रहा है। What do mean by operating, investing, financing, हम लोग इसको रिवाइज करेंगे। लेकिन what do mean by investing activity कि आपके पास से पैसा आ रहा है या जा रहा है। What do mean by financing activity, investing activity पैसा आ रहा है जा रहा है। What do mean financing activity, आपके पैसा आ रहा है लेकिन कौन सी फाइनेंसिंग एक्टिविटी में, यहाँ पे आ रहा है जा रहा है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आ रहा है जा रहा है, किसमें, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। यहाँ पे आ रहा है या जा रहा है किस एक्टिविटी में, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। इस चीज को अच्छे से समझते बेटा। अब क्या हुआ यहाँ पे, कि आपका कैश एंड कैश इक्विवेलेंट से ये आना जाना होना चाहिए किसमें, इस ऑपरेटिंग हो, इन्वेस्टिंग या फाइनेंसिंग। लेकिन अगर इसी बॉक्स के अंदर ही कैश फ्लो का मूवमेंट हो रहा है तो वो कैश फ्लो स्टेटमेंट का हिस्सा नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि मैंने बैंक में पैसा डिपॉजिट किया, what entry do we pass? We pass entry bank account debit to cash account, bank and cash both are cash and cash equivalent. तो ये एक के अंदर ही, मतलब आपके इसी बॉक्स के अंदर मूवमेंट हो रहा है, withdrawal from cash, sorry withdrawal from bank, cash withdrawal from bank, bank से आपने विड्रॉ करे, तो ये आपका इसमें एक्टिविटी में कोई फर्क नहीं है, इसी के अंदर मूवमेंट हो रही है, तो कैश फ्लो स्टेटमेंट का हिस्सा वो होता नहीं है। अब देखेंगे ट्रैक्स फ्लो, इसका conclude why we prepare cash flow statement, वो था tracks flow cash and cash equivalent does not consider movement among cash, bank balance and investment in cash and in cash equivalent. मतलब highly liquid investment is also part of the cash equivalent. तो इसी के अंदर अगर मूवमेंट हो तो कैश फ्लो स्टेटमेंट का हिस्सा नहीं है। For example cash withdraw from current account, आपने बैंक से पैसा विड्रॉ करते कैश आई और बैंक बैलेंस कम हो, both are cash and cash equivalent का हिस्सा है। कैश डिपॉजिट इनटू बैंक, आपने बैंक में पैसा जमा कराया। अब हम लोग ये समझते हैं कि <clears throat> तीन एक्टिविटी जो हम लोगों का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री कहता है, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटी। तो तीनों के बारे में हम लोग कभी डिटेल में बात करते हैं, लेकिन एक चीज ख्याल कर रखना आपने कि आप लोग की जो तीन एक्टिविटी जो आप लोगों की, वो आप लोग की वैसे तो मेथड कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाने की दो मेथड होती है, एक होती है आप लोग की डायरेक्ट मेथड और एक होती है इनडायरेक्ट मेथड। तो डायरेक्ट मेथड में हम लोगों को ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग पढ़ेंगे, लेकिन जब इनडायरेक्ट मेथड हम लोग पढ़ेंगे वहां पे हमको ऑपरेटिंग एक्टिविटी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग दोनों में कॉमन है। तो आपको जब आप लोग इनडायरेक्ट मेथड से पढ़ेंगे वहां सिर्फ ऑपरेटिंग ही पढ़ना है, क्योंकि आप लोग को इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग एक्टिविटी वो उसमें कोई चेंज वहां पर नहीं होता है। तो इसका मतलब हम पहले तीनों एक्टिविटी समझ लेते हैं डायरेक्ट मेथड से, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग उसको रिवाइज करते हैं, और इनडायरेक्ट मेथड में अपन जाएंगे, वहां पे सिर्फ अपने को क्या करना रहेगा, वहां पे सिर्फ हम लोगों को करना रहेगा अपनी इनडायरेक्ट मेथड, फिर ऑपरेटिंग एक्टिविटी करना पड़ेगा, क्योंकि वो इनडायरेक्ट मेथड में अलग होती है। ओके, अब आप आप आते सबसे पहले बड़ी सिंपल सी चीज है कि भाई ऑपरेटिंग एक्टिविटी का मतलब क्या होता है। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी इसके बारे में बात करें, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का मतलब क्या होता है? ऑपरेटिंग एक्टिविटी वो चीज होती है जिसमें अगर रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी से इनफ्लो या आउटफ्लो है। फॉर एग्जांपल सेल, ये कैश से collection from debtors, payment to creditors, okay, payment to suppliers, और you can say cash purchase, okay, wages and salary paid, ये इनफ्लो और आउटफ्लो रहा है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का, कौन से एक्टिविटी रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी से हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको cash and cash sales and collection from debtors, cash purchase and payment to creditor. जब भी आप एग्जामिनेशन में ख्याल रखें, जब भी आप आउटफ्लो हुआ तो नेगेटिव फिगर आपको लिखना रहता है। Then cash paid to employees, ये आपका negative figure. Then other cash payment for overheads and expenses outflow, और आपका जो अमाउंट है that is cash generated from operating profit before extraordinary and tax. तो आपने ये आपका cash flow from operating activity before extraordinary item, अगर आपका कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम तो उसको सेपरेटली डिस्क्लोज करना पड़ता है एज पर एस थ्री, वो आपने यहाँ पे एडजस्ट करो, उसका टैक्सेस जो पे करो आपने माइनस करो, उसके बाद ये आइटम आपका जो भी है दैट इज कैश जनरेटेड, अगर पॉजिटिव फिगर है तो आप you will say cash generated, और अगर ये नेगेटिव फिगर है तो you will say cash use from financing, it is not a financing activity, do the correction there, ठीक है। तो ये आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी नहीं है, ये आपकी कौन सी एक्टिविटी, ये आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी बाय मिस्टेक वहां पे लिखा हुआ है, ये आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी, ठीक है। ओके, कैश जनरेटेड और यूज फॉर, जब अगर आपके नेगेटिव फिगर आए तो आपको यूज वर्ड यूज करना होता है यहाँ, ठीक है। तो कैश जनरेटेड और यूज फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी। अब वैसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम और टैक्स पेड के बारे में जो और कुछ भी कहना वो आगे अपन डिस्कस सेपरेट डिस्कशन डिस्कशन होगा। अब सेकेंड हमारी activity that is investing activity. तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में ख्याल रखना आपकी, यहाँ पे कौन सी चीज आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आती है, आपकी तीन चीजें अपने को ख्याल रखना है जो कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आएंगी मेरी। कौन सी तीन चीज, यहाँ पे फिक्स एसेट, ख्याल रखना फिक्स एसेट, इन्वेस्टमेंट और लोन गिवन, हमने किसी को लोन दी, तो ये तीनों की तीनों एक्टिविटी आप लोगों की इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। कौन सी एक्टिविटी है, fix asset, investment, fix asset, investment and loan given, ये तीनों की तीनों की एक्टिविटी आपकी कौन सी एक्टिविटी, ये आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। इस चीज का आप ख्याल रखिए। तो फिक्स एसेट, अब देखो इनफ्लो या आउटफ्लो होना चाहिए, इनफ्लो आउटफ्लो है तो आपने फिक्स एसेट बेचे तो पैसा आया, फिक्स एसेट खरीदे तो पैसा गया हमारे पास से, तो इनफ्लो और आउटफ्लो आपका फिक्स एसेट का हुआ। इन्वेस्टमेंट देखो ये हाईली लिक्विड इन्वेस्टमेंट जो कैश इक्विवेलेंट की कैटेगरी में आता है, फिर वो यहां पर नहीं आएगा, ये नॉर्मल इन्वेस्टमेंट आपका आया। तो इन्वेस्टमेंट आपने खरीदे बेचे तो इनफ्लो आउटफ्लो हुआ, और लोन आपने किसी को दिए, लोन लिए नहीं हो, तो लोन आपने किसी को दिए और रीपेमेंट ऑफ लोन उसने आपको किया तो वो आपके पास से पैसा आया, ठीक है। तो जो इनफ्लो एंड आउटफ्लो तीनों चीज का फिक्स एसेट हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, लोन गिवन, तो ये आपका आता है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। अब ख्याल रखना ये जो बच्चे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आपने यहाँ पे लिखी, इन्वेस्टिंग इन्वेस्टमेंट जो लिखे, तो जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट में फिर इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में, फॉर एग्जांपल आपने कोई रिलायंस कंपनी की डिबेंचर परचेज करे तो उस पर इंटरेस्ट मिला हमको, तो that will also be investing activity. अगर हमने रिलायंस कंपनी की शेयर परचेज करे एग्जांपल, तो उसके ऊपर जो हमको डिविडेंड मिला वो भी हमारी कौन सी एक्टिविटी की, वो भी फिर हमारी इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी ही होंगी। इसका आपको ख्याल रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसका फॉर्मेट दिया आपको किस चीज का, इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी। तो sale of fixed asset and investment, तो ये आपका इनफ्लो पैसा आया। Purchase of fixed asset and investment, आपने परचेज किया तो पैसा गया तो आउटफ्लो। इंटरेस्ट और डिविडेंड ऑन इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट अगर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है तो उसके ऊपर जो इंटरेस्ट और डिविडेंड मिला वो भी आपकी इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी होगी। उसके लोन इन एडवांस आपने किसी को दी investment activity, loan in advance is given, तो आपके पास से पैसा गया इसलिए outflow. Loan in advance receive back, उसने वापस अपने को किया तो हमारे पैसा आया, ठीक है। तो ये आपका कैश जनरेटेड और यूज फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी आ गया। तो दूसरी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी भी बड़ी सिंपल थी, तीन चीज आती है, फिक्स एसेट, इन्वेस्टमेंट और लोन गिवन, और रिटर्न इन्वेस्टमेंट भी इसी में आएगा। अब थर्ड कैटेगरी जो हमारी थी that is financing activity. Financing activity में क्या करें, इसमें कौन सी चीज आती है आपने ख्याल रखना बेटा, इसमें जो चीज आपकी आती है दैट इज, इसमें जो आपकी चीज आ रही है वो कौन सी चीज आ रही है, equity share capital, preference share capital, capital आता है, इक्विटी और प्रेफरेंस। लोन टेकन, देखो लोन गिवन आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, लोन टेकन आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी, हमने लोन लिए और आपके डिबेंचर भी इसी में आते हैं। एग्जाम्पल लोन टेकन या आपके डिबेंचर भी इसी में आते हैं। तो तीन चीजें आपने ख्याल रखना, कैपिटल, डिबेंचर और लोन टेकन, वो आपकी इसी एक्टिविटी, लोन टेकन या आपकी कौन सी एक्टिविटी, फाइनेंसिंग एक्टिविटी, वो इसी में आएगा। अब देखो क्या होगा बच्चे, यहाँ पे, यहाँ पे आपसे कहता है कि प्रोसीड यहाँ पे वही चीज लिखे, involve activity leading to changes in the size and composition of owners capital. Owners capital मतलब equity share capital, preference share capital and borrowing of the enterprise, ठीक है। फिर आपने लोन टेकन लिए, डिबेंचर इश्यू करके आपने पैसा, देखो डिबेंचर खरीदे तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, शेयर खरीदे तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, या शेयर खरीद नहीं रहे या डिबेंचर खरीद नहीं रहे, हम डिबेंचर इश्यू कर रही कंपनी या शेयर इश्यू कर रही तो आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। तो proceed from issue of shares और डिबेंचर, आपको शेयर्स और डिबेंचर इश्यू करने पे पैसा आया तो आपसी कौन सी एक्टिविटी हो आपकी, वो आपकी यहाँ शेयर्स ही डिबेंचर इश्यू करने पे पैसा आया, वो आपकी कौन सी एक्टिविटी वो गई आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी। लोन टेकन, तो आपने लोन लिए वो भी आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। और repayment of, repayment of preference shares और डिबेंचर और लोन। अब देखो आपने, आपने रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स के बारे में भी बायबैक ऑफ शेयर्स में आपने पढ़े, बायबैक ऑफ शेयर्स तो आपके पास आपने पहले शेयर्स इशू करते, अब उनको वापस ले रहे तो आपके पास पैसा जा रहा है, ये रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर आप वापस ले रहे हो, शेयर्स वापस ले रहे हो, आपके पास से पैसा जा रहा है। अब एक चीज ख्याल रखना, अब आपने इंटरेस्ट और डिविडेंड यहाँ पे ले नहीं रहे, इन्वेस्टमेंट के ऊपर इंटरेस्ट और डिविडेंड हमें मिलता है, इंटरेस्ट और डिविडेंड हमको इन्वेस्टमेंट के ऊपर इंटरेस्ट और डिविडेंड बच्चों हमको मिलता है। यहाँ पे इंटरेस्ट और डिविडेंड पे इंटरेस्ट इन्वेस्टमेंट के ऊपर इंटरेस्ट और डिविडेंड मिल नहीं रहा, हमने एक्चुअली डिबेंचर हमने शेयर्स और सॉरी इन्वेस्टमेंट पे हमको इंटरेस्ट और डिविडेंड मिलता है, यहाँ पे मिल नहीं रहा। हमने यहाँ पे फाइनेंसिंग एक्टिविटी डिबेंचर को और शेयर्स को इश्यू करे तो हमारी फाइनेंसिंग एक्टिविटी हमको इंटरेस्ट और डिबेंचर देना पड़ रहा है, देना पड़ रहा है। तो अगर आप इंटरेस्ट और डिविडेंड अगर आपको मिलता है तो वो आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी थी, अगर आप इंटरेस्ट और डिबेंचर देते तो आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी होती है। सो इंटरेस्ट और डिविडेंड ऑन द सेम अगर आप देते तो वो आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। तो आपने जो भी एक्टिविटी अगर डायरेक्ट मेथड से आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन तो एक बोनस मार्क है, उसमें कुछ भी नहीं करना होता, आपको आइटम दिया हुआ रहता है, आपको देव ट्रांजेक्शन लिखे तो आपको पढ़ना रहता है, आपको ये पढ़ के तय करना होता है कि कौन सी एक्टिविटी ऑपरेटिंग है, इन्वेस्टिंग है कि फाइनेंसिंग एक्टिविटी। बहुत सिंपल है, ठीक है। अब उसका एक फॉर्मेट में अगर एक और चीज ख्याल रखना मैं आपको अभी बता देता हूँ, वो रेगुलर बैच में हम करते तो वहां पे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। और ये भी आपको चीज पता होगी कि आपने ना वैसे जैसे मैं आपको एक जस्ट गिव मी मिनट, जैसे आपने कोई यहां पर आपने इसको कैटेगरी में एग्जांपल ही बैठे रेगुलर बैच की, जस्ट गिव मी वन मिनट, जैसे आपने यहाँ पे ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो गई आपकी, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी हो गई और ये आपकी फाइनेंसिंग, इस तरीके से आपने एक्टिविटी वाइज लिखे। लेकिन यहाँ पे ना आपको जो भी आया ये opening balance of cash and cash equivalent आपको यहाँ पे लिखना होता है। क्या लिखना होता है? Opening balance of cash and cash equivalent आप वहां पे लिखते हो और क्लोजिंग बैलेंस आपको तो एट द एंड एकदम सबसे आखिरी में लिख रहा है, ठीक है, opening balance of cash and cash equivalent closing balance. तो आपका साल की शुरुआत में दो था, साल के आखिरी में हो गया बच्चों एक सौ दो, तो दो से बढ़ के वो साल के आखिरी में कितना हो गया वो एक सौ दो, तो कितने से बढ़ा, सौ से बढ़ा। तो आपने ऑपरेटिंग इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग एक्टिविटी की जब ये टोटल करेंगे तो बराबर उतना ही आएगा जितना इसमें डिफरेंस है। तो सौ से बढ़ के एक सौ दो हुआ तो एक सौ दो मतलब हंड्रेड से बढ़ा तो ये हंड्रेड ही आना चाहिए आपका, ठीक है। तो इस तरीके से आखिरी में इसको लिखा जाता है।
मैं वापस रैपिड जिसमें आता तो मैं इनडायरेक्ट मेथड पे जाऊँ, लेकिन उसके पहले कुछ मुझे और आपसे यहाँ पे डिस्कशन कर रहा था, उसके बारे में हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो आपसे देखिए यहाँ पे कुछ चीजें आपको ख्याल रखना है कि loan and advances given and interest received. आपने कहेंगे सर लोन एंड एडवांस आपने दिए तो होता आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा, और इन जनरल इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ही होती है, लेकिन कुछ चीजें आपको ख्याल रखना है। अगर आप financial enterprise, for example non banking financial company, तो इनका नेचर ऑफ बिजनेस ही है, तो ये आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो जाएगी, क्योंकि उनका नेचर ऑफ बिजनेस ही वो है लोगों को लोन देना, तो वो उनकी फिर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी नहीं, वो उनकी फाइनेंस ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो जाएंगी। अब नॉन फाइनेंशियल एंटरप्राइज है बेटा, तो उनके लिए फिर कोई दिक्कत नहीं, उन लोग के लिए इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ही रहेंगे, इन जनरल जैसा रहता है। ये आपने investment in subsidiaries and interest received आपने कुछ करे, आपने कहीं इन्वेस्टमेंट करे सब्सिडियरी में कुछ, तो नॉर्मली आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ही है, ठीक है। अब आपने अगर एम्प्लॉय को दिया, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझ, अगर आपने कभी एम्प्लॉय को एडवांस दे दी, सैलरी आपने किसी को एडवांस दे दी, तो एडवांस देकर आपके पास इंटरेस्ट ले रहे हो, क्योंकि अपन एम्प्लॉय को जो पेमेंट करते हो वो आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी थी, तो इसीलिए आपने कभी एडवांस दे दी और उस पर अगर इंटरेस्ट आपने चार्ज करे तो वो भी आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही होगी। तो ये हाईलाइट करो, वो एक्सेप्शन है, ठीक है। तो वो आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी नहीं, ऑपरेटिंग एक्टिविटी। कभी होता है कि सप्लायर को आपने एडवांस दे रखे हो, तो एडवांस आपने सप्लायर को अगर दे दी तो उस पर इंटरेस्ट आप लेते हो, लेकिन payment to supplier operating activity, तो कभी आपने एडवांस दी तो उस पर इंटरेस्ट मिला तो that is also operating activity. तो जो मैंने आपको हाईलाइट करा वो ऑपरेटिंग इन जनरल इन्वेस्टिंग ही होती है, लेकिन तीन इसके एक्सेप्शन हो गए, ठीक है। अब आपने यहाँ पे लोन एंड एडवांसेस टेकन, अब आपने लोन एंड एडवांसेस क्या किए बच्चों पे, loan and advances taken and interest paid on them. आपने लोन एंड एडवांसेस लिए हो किसी को, तो आप तो कहेंगे सर तो financing activity, normally financing activity ही होती है। अब अगर फाइनेंशियल एंटरप्राइज है, क्योंकि उनका नेचर ऑफ बिजनेस है, for example non banking financial company लोगों से पैसा लेती भी है, ठीक है, उस पर इंटरेस्ट देती है, तो उनका नेचर ऑफ बिजनेस, इसलिए वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में वो आएगा। नॉन फाइनेंशियल एंटरप्राइज नॉर्मल रहा तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी इन जनरल जो रहती है, या आपने लोन सब्सिडरी कंपनी से लिया उस पर इंटरेस्ट पे कर, that is also financing activity. लेकिन अब इंटरेस्टिंग बात आती है कि एडवांस टेकन फ्रॉम कस्टमर, आपने कस्टमर से एडवांस लिया, मैंने क्या कहा बच्चों, आपने कस्टमर से एडवांस लिया, तो कभी होता है कि कस्टमर से एडवांस लिया, हाँ ये होता है। तो आपने कस्टमर से जब पैसा आता है वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, तो आपने एडवांस लिया, that is also operating activity, लेकिन उसके ऊपर आप इंटरेस्ट अगर पे करो, एडवांस टेकन फ्रॉम कस्टमर, आप अगर उस पर इंटरेस्ट पे करो तो that is also operating activity. Interest paid to supplier, कभी कभी सप्लायर को जो पेमेंट करता है लेट हो गई तो वो अपने पे इंटरेस्ट चार्ज कर देता है कि आपने जल्दी क्यों नहीं पे करे या टाइम पे क्यों नहीं पे करे, तो अपने को इंटरेस्ट चार्ज कर देता है, interest paid to supplier for late payment, तो वो भी आपकी कौन सी एक्टिविटी, वो भी आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, ठीक है। तो इसको आपने ख्याल रखना, जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट करो, आप भी रैपिड जिसमें उसको हाईलाइट कर लेंगे, ओके। अब कुछ पॉइंट में इनडायरेक्ट मेथड पे आने के पहले कुछ पॉइंट है। इनकम टैक्स हम लोग कौन सी एक्टिविटी में, अब income tax in general operating activity में आता है, क्योंकि जो बिजनेस में प्रॉफिट होता है उसके ऊपर हम लोग टैक्स पे करते हैं, तो वो कौन सी एक्टिविटी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ही हम लोग का आता है।
लेकिन कुछ एक्सेप्शन है, अगर आपको जब भी टैक्स क्वेश्चन में दिया तो आपने ये देखना कि इन जनरल ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही है बेटा, इन जनरल कौन सी एक्टिविटी आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही है, लेकिन आपने उसको क्वेश्चन में ये देखना जब वो आया कि क्या वो टैक्स कभी रिलेटेड टू कोई ऐसी कोई एक्टिविटी जो इन्वेस्टिंग या फाइनेंसिंग उससे रिलेटेड है, तो फिर आपको वहां पे लिखना। For example dividend pay financing activity, उस पर आपने टैक्स पे करे, वैसे आप डिविडेंड पे टैक्स नहीं पे करते हो, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स एबॉलिश हो गया। एनीवेज अगर आपने ऐसी कोई टैक्स पे करे जो फाइनेंस से रिलेटेड है तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में लिखा रहेगा। अगर आपने कोई ऐसा टैक्स पे करे जो कि आपसे related to for example interest received और उसके ऊपर आपने टैक्स पे करे, तो इंटरेस्ट रिसीव इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी उस पर टैक्स पे करे, that is also investing activity, वो टैक्स भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी हुआ। तो आपने जो टैक्स पे करे तो आपने देखना है नेचर ऑफ बिजनेस आपका कौन सा है, nature of business I mean to say not nature of business, sorry nature of activity आपने देखना है किस एक्टिविटी के ऊपर आप टैक्स पे करें, तो उसका अकॉर्डिंगली वो टैक्स भी वो एक्टिविटी में आपका आ जाएगा, वो भी टैक्स भी आपको वही एक्टिविटी में वहां पे आ जाएगा। ओके, अब इस चीज को ख्याल रखना है, लेकिन जनरली वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी वो होता है। अब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम के बारे में उसने कहा कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम फिर वो ऑपरेटिंग और इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग तीनों में हमको सेपरेटली ही शो करना होता है, ऐसा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 हमसे कहता है। लेकिन बच्चों इस चीज का आपको अच्छे समझना, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम के बारे में कुछ नहीं कहा तो आप उसको ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही मान लेना, लेकिन आपको ये देखना रहेगा कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्टिविटी किसको बिलोंग करे। I mean to say for example loss of for example loss of fixed asset, insurance claim receive due to loss of fixed asset, तो आपको इंश्योरेंस क्लेम मिला फिक्स एसेट के नुकसान होने पे, और फिक्स एसेट क्योंकि ऑपरेटिंग सॉरी फिक्स एसेट आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, तो उसके ऊपर फिक्स एसेट क्योंकि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो उसके ऊपर जो आपको जो क्लेम मिल रहा है, अगर आपको वो आग आग की वजह से आग लग गई, उसकी वजह से आपकी फिक्स एसेट जल गई और इंश्योरेंस क्लेम मिला, तो कहां पे लिखो इंश्योरेंस क्लेम को, ये आएगा आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। क्यों? क्योंकि आपके फिक्स एसेट इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो उसके ऊपर इंश्योरेंस क्लेम भी फिक्स इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। आपका for example loss due to fire, loss due to fire और हमारे स्टॉक जल गया पूरा। अब स्टॉक क्योंकि आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी, आप गुड्स खरीदते बेचते हो, तो आपका फिर उसमें इंश्योरेंस क्लेम मिला स्टॉक जलने में, तो फिर आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आएगा। इस तरीके से हमको एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम को लिखना होता है, उसको सेपरेट डिस्क्लोज करना पड़ता है। ऐसा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमसे 3 कहता है कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम सेपरेटली मतलब ऑपरेटिंग और इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग जो भी एक्टिविटी, लेकिन सेपरेटली अलग से अपने को वहां पे उसको डिस्क्लोज करना होता है। अब इंडा, अब इनडायरेक्ट मेथड पे मैं आता हूँ, लेकिन इनडायरेक्ट मेथड में एक चीज ख्याल रखना बेटा आपने कि उसके ऊपर मैं आता हूं, लेकिन आपने सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही इनडायरेक्ट मेथड में अपने को पढ़ना रहेगा। क्यों? क्योंकि इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग दोनों ही मेथड में कॉमन है, तो उसमें कुछ नहीं देखना हमको, जो हमने इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग आपने देखी वही अपने को इनडायरेक्ट मेथड में भी करना है। लेकिन मैं एक्स्ट्रा ये ऑर्डिनरी एक्टिविटी इनडायरेक्ट मेथड में अलग कैलकुलेशन तो मैं आपको बताऊंगा, उसके लॉजिक उसके कंसेप्ट के रेगुलर बैच के मेरे पास यहाँ पे उसका मैंने यहाँ से मैं उस पर जस्ट गिव मी अ मिनट, मैं उस पर उस पर यहां से डिस्कस करूं उसका लॉजिक क्या है, इनडायरेक्ट मेथड में क्यों ऐसा कैलकुलेट कर रहे हैं उस पर मैं बात करता हूं। लेकिन उसके पहले बेटा इनडायरेक्ट मेथड पे आओ, लेकिन दो तीन चीजें और छोटे छोटे थ्योरी वाली जो कि रैपिड जिसमें आपके 121 पेज नंबर पे, उसको मैं डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए आपसे क्या कह रहे हैं यहाँ पे, वो आपसे कहते हैं कि एक आपको कंसेप्ट आपके समझते हैं कि बिजनेस परचेस, ठीक है। तो मैं ये कुछ और छोटे मोटे दो कंसेप्ट उसके बारे में बात करता हूँ और फिर मैं आपसे आ, आ, फिर से करंट, चलो एक काम करते हैं, तो इसको मैं आखिरी में बताता हूँ क्योंकि करंट एसेट करंट लायबिलिटी के बारे में कुछ इनडायरेक्ट मेथड मेरे को कहना है उसके बाद, ठीक है, मैं इसको आखिरी में कहता हूँ, ठीक है। चलिए भाई आ जाओ इनडायरेक्ट मेथड, ध्यान से आप मेरी बात सुनिए। तो इनडायरेक्ट मेथड को हम लोग समझे, ये फॉर्मेट आपको दिया हुआ है रैपिड जिसमें, लेकिन उसके पहले इसके कंसेप्ट को एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं, जो रेगुलर बैच में अपन ने लिया, ईओ बैच, जो भी आप बैच थी अपनी, उस बैच में अपन ने इसको यहाँ पे कवर कर, ठीक है। तो पहले इसके कंसेप्ट को एक बार रिवाइज कर लेते हैं और फिर फॉर्मेट पे अपन बात करते हैं। तो अब इस चीज को अच्छे से समझेंगे। मैंने कहा आपके पास ये दिख रहा है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है आपका, ये पीएनएल अकाउंट है, ओके। सो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री हमसे जो इनडायरेक्ट मेथड में वो कहता है, वो आपसे कहता है कि आप जब इनडायरेक्ट मेथड से हम लोग सॉल्व करते हैं तो वो आपको डायरेक्टली नहीं कह रहा कि आपने सप्लायर को कितना पे करे, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स कितना हुआ, कैश सेल कितना हुआ, कैश परचेज कितना, वो डायरेक्टली अपन से क्या है नहीं रहा। वो आपसे कहते हैं कि आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो आपका बेस है, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है आपका बेस है। तो अब ध्यान से आप मेरे सुनिए। अब हुआ क्या यहाँ पे कि अगर मैं इसको बेस मान रहा हूँ, ये मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है, हमको यही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है थ्री कि ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, किसका रहेगा आपका स्टार्टिंग पॉइंट, ये cash flow from operating activity जब आपका हुआ तो आपके starting point you have to write net profit before tax. से नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपने यहाँ पे लिखे, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स लिखी स्टार्टिंग पॉइंट। अब इसको समझते हैं, मुझे देखना क्या है कि भाई ये नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स मैंने बेस जिसको माना हूं, क्या मेरा कैश भी उतने से ही है क्या नहीं। तो यहां पर डेप्रिसिएशन मैंने पीएनएल अकाउंट में डेबिट करे होंगे, तो आप खुद सोचो बेटा, डेप्रिसिएशन अगर आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट करो तो क्या वो कैश, वो आपका डेप्रिसिएशन आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अगर आपने डेबिट करो तो क्या आपका वो डेप्रिसिएशन जो आपने पीएनएल अकाउंट में जो डेबिट करे, क्या वो आपका कैश एक्सपेंडिचर है कि नहीं। तो आपने यहाँ पे इसको डेप्रिसिएशन को पीएनएल में डेबिट करने से आपका प्रॉफिट जरूर कम हुआ, आपका डेप्रिसिएशन पीएनएल में डेबिट करने से, डेप्रिसिएशन पीएनएल में डेबिट करने से आपका प्रॉफिट जरूर कम हुआ, लेकिन यहाँ पे क्या आपका कैश भी कम हुआ? क्या आंसर is no, cash आपका कम हुआ नहीं है। तो इट मींस दैट अगर मैंने इसको क्या नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स को अगर मैंने बेस माना तो क्या मेरा ये प्रॉफिट कम हुआ ना, ये ये डेबिट करने से, पीएनएल को डेबिट करने से ये मेरा प्रॉफिट कम हुआ, लेकिन ये मेरा इसको पीएल में डेबिट करने से मेरा प्रॉफिट कम हुआ, लेकिन क्या एट द सेम टाइम मेरा क्या कैश भी कम हो गया? आंसर इज नो। तो मुझे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स से मुझे क्या करना होगा, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में मैं उसे क्या करूंगा, ये मैंने नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स को मैंने यहाँ पे बेस मान लिया, ठीक है, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स को मैंने यहाँ पे बेस मान, ठीक है। अब मैंने देखो यहाँ पे डेप्रिसिएशन को मैंने क्या करा, एड बैक करूंगा उसमें मैंने, क्यों? क्योंकि लॉजिक बताया उसको, फॉर्मेट को रटने की जरूरत नहीं, कंसेप्ट समझना बेटा। तो आपने नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पे इसको बेस माने, अब डेप्रिसिएशन नॉन कैश एक्सपेंडिचर को आपने पीएल में डेबिट कर तो प्रॉफिट हुआ आपका कम, तो प्रॉफिट कम हो लेकिन कैश कम हो कि नहीं। अब ऐसे कुछ एक्सपेंडिचर आप पीएल में राइट ऑफ करें, फॉर एग्जांपल प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस आपने राइट ऑफ करे, या डिस्काउंट और इश्यू ऑफ डिबेंचर आपने राइट ऑफ करे, ये एक्सपेंडिचर जो आपने राइट ऑफ करे तो आपने पहले से आपके थे, आपने अभी कोई पे नहीं करे आपने इसके, आपने इसको राइट ऑफ करे, पीएनएल अकाउंट डेबिट एक्सपेंस आपने राइट ऑफ करे, तो आपने पीएनएल अकाउंट में जब इनको डेबिट कर दिया आपका प्रॉफिट क्या हो गया यहाँ पे, कम हो गया। लेकिन क्या कैश भी कम है क्या नहीं, कैश कम नहीं, क्योंकि तो आपने पुराने एक्सपेंसेस जिसको आपने राइट ऑफ किया तो इन्हें भी एड बैक करना पड़ेगा। तो आप देखोगे प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस को मैंने राइट ऑफ कराऊंगा तो उसको मैं एड बैक करूंगा, ये discount on issue of debenture ऐसी कोई चीज जो राइट ऑफ किया उसको एड बैक आप यहाँ पे करेंगे, इसका लॉजिक है इसके पीछे। अब उसके बाद मैं कहता हूं कि पीएनएल अकाउंट में ही मैं यहाँ पे कुछ आइटम में ऐसे लिख देता हूं, ऐसे लिख देता हूं जो कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी को बिलोंग नहीं करते। एग्जाम्पल के तौर पे इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर लिखना नहीं, उसको लिखना है, लेकिन वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी ना आपने इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर अगर पे करो, डेबिट साइड में लेके एक्सपेंस है पे करो, that will come in आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी हो गया, सॉरी फाइनेंसिंग एक्टिविटी हो गया, आपने इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पे करे तो आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी की, तो आपका इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर जो आपने पीएनएल अकाउंट में अगर डेबिट करेगा तो डेबिट पीएनएल में ही करेंगे। अब देखो मैं एक और चीज कर रहा हूं, मैं ये नहीं कर रहा हमने अकाउंटिंग गलत करे, आपने अकाउंटिंग सही करे, अकाउंटिंग की कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम बना रहे कैश फ्लो जिसको आप अकाउंटिंग जो पीएनएल अकाउंट बना उससे आप बेस लेके आप प्रिपेयर करो कैश फ्लो स्टेटमेंट। तो मुझे कैश के मूवमेंट पे ध्यान देना है, क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा कि जो पीएनएल अकाउंट आपको स्क्रीन में दिख रहा है ये जो आपका ये इनकरेक्ट है, नहीं, पीएनएल अकाउंट सही, अकाउंटिंग उसने सही किया, लेकिन आप कैश फ्लो स्टेटमेंट बना रहे हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सोचना है कि कैश पे मूवमेंट क्या हो रही है। अब मैंने कहा कि फाइनेंसिंग एक्टिविटी, अब ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी अगर आपकी है तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी जो आपने यहां पर लिखी तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी, लेकिन यहां पर तो आपने लिख दिया आप इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, तो ये तो प्रॉफिट आपका कम हो गया, यस, लेकिन क्या ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कैश फ्लो कम हो गया? नहीं, वो तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी वहां लिखे भी होंगे आपने, तो इसीलिए आपका ये प्रॉफिट क्या हो गया इसके लिखने से कम, तो अपने को क्या करोगे ऐड, तो आप देखो यहाँ पे इंटरेस्ट कहीं लिखा होगा मैंने यहाँ पे, यस, इंटरेस्ट एक्सपेंस आपने इसको आप क्या कर दोगे एड बैक आप करोगे, ठीक है। अब उसके बाद ऐसे ही कभी हो सकता है for example loss on sale of fixed asset, यहाँ पे लिखा है loss on sale of fixed asset, ये इन्वेस्टमेंट आपने पीएनएल में डेबिट कर तो प्रॉफिट तो मेरा कम हो गया, लेकिन क्या ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी की नहीं, ये operating activity sale of investment sale of fixed asset वो तो आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो लेकिन आपने लॉस है तो पीएनएल में डेबिट कर तो प्रॉफिट हो गया कम, क्या कैश फ्लो भी कम हो गया? नहीं, तो वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी कैश फ्लो कम हुआ नहीं, तो इसलिए हमने को वो प्रॉफिट हो गया, हमारा प्रॉफिट क्या हो गया यहाँ पे कम हो, इसके डेबिट करने से प्रॉफिट कम हो गया, तो एड बैक करना रहेगा। तो आप यहाँ पे देखोगे आपने यहाँ पे लॉस ऑन इन्वेस्टमेंट और loss on sale of fixed asset वो आपने एड बैक करे। अब मैं क्रेडिट साइड में जाता हूं, ऐसे क्रेडिट साइड में कुछ एक्टिविटी लिखी जो कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी को बिलोंग नहीं करती। For example profit on sale of fixed asset और इन्वेस्टमेंट, ये तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी के बिलोंग नहीं करता, लेकिन आपने पीएनएल में क्रेडिट कर, अकाउंटिंग गलत नहीं करे, मैं बार बार कह रहा हूं अकाउंटिंग आपने गलत नहीं करता, आपने profit on sale of fixed asset या इन्वेस्टमेंट को आपने पीएनएल अकाउंट को यहां पर क्रेडिट करें, तो पीएनएल अकाउंट को जब आपने यहाँ पे बच्चों क्रेडिट करे, यहाँ पे पीएनएल अकाउंट को आपने क्या करें यहाँ पे क्रेडिट करें, तो ये आपका <clears throat> ये प्रॉफिट तो बढ़ गया ना, ये टोटल नेट प्रॉफिट तो बढ़ गया क्योंकि profit on sale of fixed investing को आपने यहाँ पे क्रेडिट करे क्योंकि प्रॉफिट था, ये आपका बढ़ गया, तो अकाउंटिंग गलत नहीं करे, लेकिन ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं है, तो क्योंकि इसको क्रेडिट करने से ये मेरा प्रॉफिट बढ़ गया, तो मुझे यहाँ पे क्या cash flow from operating activity का भी कैश फ्लो बढ़ा, क्या आंसर ही तो वो नहीं बढ़ा बेटा, तो अपने को यहाँ पे क्रेडिट करने से प्रॉफिट बढ़ गया तो उसको कम करना पड़ेगा क्योंकि ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं है, वो इन्वेस्टिंग में लिखे होंगे। तो आपने देखो यहाँ पे गेन और loss on investment of fix, आपने क्या करें यहाँ पे उसको कम करना होगा, इसीलिए उसने यहाँ पे क्या किया, उसने यहाँ पे इसलिए उसको माइनस किया। ओके, अब उसके बाद यहाँ पे <clears throat> इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट आपका, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट आपका, तो आपने इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट यहाँ पर क्रिएट करे, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट आपने क्या करे यहाँ पे क्रिएट करे। तो जब आपने इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर क्रेडिट करे तो कोई इन्वेस्टमेंट तो उस पर इंटरेस्ट आपको मिला, तो वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी मिला, वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी मिलेगा, लेकिन आपने पीएनएल में क्रेडिट करे तो ये प्रॉफिट बढ़ गया, तो ये प्रॉफिट बढ़ गया तो उसे कम करना पड़ेगा। तो देखो इंटरेस्ट इनकम और डिविडेंड इनकम, इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम उसको अपने को माइनस करना पड़ेगा और फिर ये आपका आ गया। तो ये लॉजिक है, एड लेस क्यों करते हो, लॉजिक समझ लो कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। अब ये ना वर्क, ये क्या होता है operating profit before working capital changes, इसके बारे में बात करता हूँ। ये सेकंड पार्ट ना बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी मैं थोड़ी देर में आपसे बात करने वाला हूँ, ठीक है। ये सेकंड वाला पोर्शन के इसके बारे में बात करूँ, इसके पहले मैं कोई और चीज आपसे बात कर रहा हूँ। आपने एक रूल आपको ख्याल रखना, उसको मैं लॉजिक भी आपको रिवाइज करा देता हूँ। रेगुलर बैच में, ईओ बैच में हमने बहुत डिटेल में उसके बारे में बात की थी। क्या चीज थी कि आपकी कोई भी करंट एसेट और करंट लायबिलिटी, तो करंट एसेट, ये रूल क्या है उसका लॉजिक में मैं बताता हूँ। इंक्रीज हुआ करंट एसेट तो माइनस, डिक्रीज हुई करंट एसेट प्लस, मतलब आप ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस को कंपेयर करते हो, अगर वो इंक्रीज हो रहा है तो आपको माइनस करना रहेगा और अगर वो डिक्रीज है तो प्लस करना है। उसी तरह करंट लायबिलिटी अगर इंक्रीज हो रही है, opening balance of current liability और क्लोजिंग को आप कंपेयर करोगे, अगर वो इंक्रीज हो रहा है तो प्लस करोगे, डिक्रीज हो रहा है तो माइनस। जब भी आप एग्जामिनेशन में क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपने पहले ये इसको कहीं पर रफली आपने लिख लेना, कैश फ्लो स्टेटमेंट क्वेश्चन आपने रफली वहीं पे कहीं इसको लिख लिया। अब इसको लॉजिक में क्विक रिवीजन करा देता हूँ कि क्यों हो रहा है, क्योंकि क्यों अपने रेगुलर बैच में आपको पढ़ाया था। अब एक करंट एसेट का एक एग्जांपल ले लो तो एक करंट लायबिलिटी का एग्जांपल लेते और मैं लॉजिक बताता हूँ कि ऐसा हम लोगों ने क्यों करे। अब देखो आपने क्यों करे उसका, तो वो आपसे कहता है यहाँ पे, वो आपसे क्या कह रहा है यहाँ पे कि आपने सेल्स सपोज यहाँ पे मैं एक एग्जांपल के तौर पे कहता हूँ, सपोज यहाँ पे देखो डेटर्स आपका फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड ओपनिंग और क्लोजिंग था आपका पांच लाख, तो ओपनिंग कितना आपका चार लाख पचास हजार और क्लोजिंग कितना बेटा आपका पांच लाख। तो ये रूल के हिसाब से अगर मैं देखूं तो करंट एसेट है चार लाख पचास, सॉरी डेटर, ये सॉरी ये ओपनिंग है एक लाख, डेबिट बैलेंस है एसेट है, तो ओपनिंग है आपका एक लाख और क्लोजिंग है आपका एक लाख पचास, ठीक है। ओपनिंग है आपका एक लाख, क्लोजिंग एक लाख पचास, तो आपका कितने से बड़ा, ओपनिंग था एक लाख, क्लोजिंग एक लाख पचास, पचास हजार से बड़ा, तो आपकी ये करंट एसेट है, करंट एसेट है आपकी और वो आपकी पचास हजार से बड़ी, करंट एसेट वो आपकी पचास हजार से बड़ी इंक्रीज हुई, तो आपको क्या इसके रूल के हिसाब से अपने को क्या करना है, माइनस करना है। तो करंट एसेट आपकी, करंट एसेट आपकी पचास हजार रुपए से बड़ी, तो अपने को क्या करना है बच्चों, उसको रूल के हिसाब से पचास हजार रुपए माइनस करना। अब लॉजिक में बताता हूं ऐसा क्यों कह रहा है। तो मैं कोई भी सेल्स का कोई फिगर ले लेता हूं, फॉर एग्जाम्पल पांच लाख, तो मैंने एंट्री पास किया debtors account debited to sales account पांच लाख, तो सेल्स का नॉमिनल अकाउंट और पीएनएल अकाउंट में जाता, आपने पीएनएल में लेके गए। अब अगर एक्चुअल में देखा जाए तो कलेक्शन फ्रॉम सेल्स अपने को पांच लाख नहीं हुआ, डेटर्स से, ये तो क्रेडिट सेल था, ये बैलेंसिंग फिगर है, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स जो था आपका चार लाख पचासी हुआ। अब मैंने क्यू के प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को पांच लाख रुपए से क्रेडिट किया, मैंने क्या कहा, क्यू के मैंने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को पांच लाख रुपए से क्रेडिट किया। तो मैं आपसे कह रहा हूं क्योंकि मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को पांच लाख रुपए से मैं क्रेडिट कर रहा हूं।
तो अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को पांच लाख रुपए से अगर मैं क्रेडिट कर रहा हूं बेटा, तो मेरा प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स जिसको मैंने यहाँ पे बेस माना, जिसको मैंने यहाँ पे बेस माना वो तो पांच लाख रुपए से बढ़ा, यस, क्योंकि आपने क्रेडिट करे। लेकिन क्या कलेक्शन फ्रॉम डेटर भी पांच लाख रुपए से बढ़ा कि नहीं? कलेक्शन फ्रॉम डेटर आपका पांच लाख रुपए से बढ़ा नहीं है। वो कितने से बढ़ा? वो तो चार लाख पचास से ही बढ़ा ना, क्योंकि वो आया तो चार लाख पचास ही था बेटा, वो तो क्रेडिट सेल था पांच लाख। तो इसका मतलब आपने इसको ये पांच लाख से आपने नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ा, और वो सही भी, अकाउंटिंग में कोई गलती नहीं है, बार बार कह रहा हूं मैं, कैश फ्लो से कनेक्ट करना है मगर अपने को, तो ये आपने सही है। लेकिन मैं कह रहा हूं कि मेरा क्या कैश भी पांच लाख से बढ़ा क्या नहीं, कैश बढ़ा चार लाख पचास से, तो ये पचास हजार रुपए ज्यादा से आपने प्रॉफिट बता दिए, मतलब कैश फ्लो के, से, के कॉन्टेक्स्ट में मैं आपसे कह रहा हूं, तो मेरे को पचास हजार रुपए क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो आप यहाँ पे देखो करंट एसेट इंक्रीज होती है तो माइनस कर दो, ये लॉजिक है इसके पीछे। लेकिन एग्जामिनेशन बस आपने इसको लिख लेना, इसके हिसाब से आपको करंट एसेट करंट लायबिलिटी करना रहेगा। अब एक करंट लायबिलिटी का भी मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। अभी सपोज ओपनिंग था एक लाख और क्लोजिंग था एक लाख बीस हजार, तो इस रूल के हिसाब से करंट लायबिलिटी मेरी बढ़ रही बीस हजार रुपए से, तो इस रूल के हिसाब से करंट लायबिलिटी है मेरी, अगर वो बढ़ती बच्चों तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, ऐड। तो इस रूल के हिसाब से बीस हजार रुपए मेरे को ऐड करना है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मुझको क्या करना है, ऐड करना रहेगा। तो मैंने कहा अगर मेरे को इस रूल के हिसाब से ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मुझे क्या करना है बच्चों, ऐड करना है, तो क्या चीज यहां पर हो रही है आपका कि फॉर एग्जाम्पल परचेज का कोई भी फिगर ले लो, दो लाख जैसे मैंने यहाँ पे लिया, तो purchase account debit to creditor, purchase nominal account है, पीएनएल अकाउंट में गया, तो परचेज आपका पीएनएल में दो लाख रुपए दिख रहा है और आपका क्रेडिटर अकाउंट में दो लाख रुपए आपको यहाँ पे क्रेडिट कर रखा है। तो इसका मतलब बैलेंसिंग फिगर मैंने पेमेंट टू क्रेडिटर एक लाख अस्सी क्यों, तो मैंने तो यहाँ एक्सपेंस दो लाख से बताया जो कि सही भी अकाउंटिंग सही है, प्रॉफिट में अगर दो लाख से कम हुआ, लेकिन क्या कैश फ्लो भी मेरा दो लाख से कम हुआ कि नहीं, कैश फ्लो मेरा एक लाख अस्सी से ही कम हुआ, तो मैंने बीस ज्यादा से बता दिया आउटफ्लो, तो मुझे एक्चुअली वो आउटफ्लो एक अस्सी से, तो मुझे यहाँ पे ऐड करना रहेगा बीस हजार रुपए। इस तरीके से होता है, ये उसका लॉजिक है। लेकिन एग्जामिनेशन में सिर्फ आपने ये लिखना और इसके बेसिस पे अपने को फटफट फट करंट एसेट करंट लायबिलिटी को लिखना रहेगा। अब देखो यहाँ पे तो ये रूल है current asset current liability increase decrease, तो इंक्रीज हुआ minus plus plus minus, okay. अब वही चीज आपने यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप रिवाइज करेंगे तो इसे कहते हैं कि operating profit before working capital changes आपका ये आया। अब डिक्रीज इन करंट एसेट आपका प्लस होता है और increase in current asset minus होता है। Increase in current liability plus है तो इंक्रीज इन करंट लायबिलिटी आपने प्लस कर, decrease in current liability minus है तो नेगेटिव फिगर लेंगे, फिर आपका ये फिगर आपका आ जाएगा। अब आपने इनकम टैक्स पे करो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से रिलेटेड, तो आपने इनकम टैक्स पेड बेटा माइनस करेंगे, अगर एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम कोई है ऑपरेटिंग एक्टिविटीज को बिलोंग करता है तो यहाँ पे उसको एडजस्ट करेंगे और आपका आएगा कैश जनरेटेड और यूज, यहाँ पे गलती से फाइनेंसिंग लिखा है इसको करेक्ट कर लेना, ऑपरेटिंग है तो कैश जनरेटेड और यूज फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी आपका फिगर आ जाएगा। तो इस फॉर्मेट को बच्चे रटते को बहुत रटते बहुत रटते, लेकिन रटने का इसमें कुछ भी नहीं, इसके कंसेप्ट को समझे अपने कि क्यों इस तरीके से कैश फ्लो स्टेटमेंट अपना ये एडलेस करा जाता है। अब एक और चीज इंपॉर्टेंट है, ये मेरा पीएनएल अकाउंट को मैंने दो कैटेगरी में यहाँ पे बांटा, ये फर्स्ट कैटेगरी, इसका आपको कभी भी वर्किंग नोट नहीं बनाना होता है, लेकिन जो सेकंड कैटेगरी था इंस्टीट्यूट को मजा आता है, क्या मजा आता है इंस्टीट्यूट का मजा आता है कि नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, लेकिन वो डायरेक्टली आपको क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स वो डायरेक्टली नहीं देता। उसके बदले में आपको net profit before tax directly वो आपको नहीं देता, वो आपसे क्या कहता है, वो आपको कुछ और घुमा के देंगे, वो आपको एक्चुअली इधर वाली ये वाला नेट प्रॉफिट देता है। अब इस सेकंड वाले पार्ट को समझना, ये अप्रोप्रिएशन से रिलेटेड है। फॉर एग्जाम्पल आपने ट्रांसफर टू रिजर्व अगर करते तो आप पीएनएल अकाउंट में डेबिट नहीं करते, आप उसको पीएनएल अप्रोप्रिएशन में करते। ट्रांसफर टू रिजर्व आपने पीएनएल अप्रोप्रिएशन यहाँ पे डेबिट करे, डिविडेंड आपने दिए तो आपने यहाँ पे डेबिट करे। अब क्या होता है, वैसे tax is charge against profit वो आपने पीएनएल में ही डेबिट होना चाहिए, लेकिन क्योंकि format net profit before tax आपसे कहता है तो मैं टैक्स भी यहीं पे लेके आपने सेकंड वाले पोर्शन में पीएनएल के दो पार्ट ए और ए बी, तो सेकंड वाले पार्ट में आपने देखा टैक्स या रिफंड ऑफ द क्रेडिट, तो आपको ये इंस्टीट्यूट जनरली ये देता है। और इसकी वर्किंग नोट अपनी क्लास में ढेरों क्वेश्चन अपन ने करे जिसमें अपने वर्किंग नोट बनाते हैं बच्चों। और यहाँ पे ये आपका नेट प्रॉफिट, ये बैलेंसिंग फिगर आपकी आती है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ये आपकी बैलेंसिंग फिगर आती है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो ये आपकी बैलेंसिंग फिगर आ गई और ये आपका कैश फ्लो में स्टार्टिंग पॉइंट होता है। अब ना बच्चे कंफ्यूज कहाँ होते हैं, आपको ये इसको याद रखना, हमेशा वर्किंग नोट इसकी बनाना होता है। उसने ये वाला प्रॉफिट दिया, ये लिखना आपने, आपको डिविडेंड दिया, ये आपने यहाँ पे इसको लिखे और ये आपकी बैलेंसिंग फिगर आती है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स से आपकी बैलेंसिंग फिगर आ जाती है। और फिर वो cash flow statement net profit before tax आपने रेफरेंस देना वर्किंग नोट, और फिर इस तरीके से सॉल्व करते जाना। अब बच्चे कई बार इसमें कंफ्यूज भी होते हैं क्योंकि देखो आपको ना जब आप इनडायरेक्ट मेथड से करते हो ये डायरेक्ट मेथड से करो, डायरेक्ट मेथड में जनरली ऐसा नहीं होता, इनडायरेक्ट मेथड में आप होता है कि आप बहुत से वर्किंग नोट अपने को बनाना होता है to find out a missing figure, to find out a missing figure अपने को, तो आपने बेसिक अकाउंटिंग का हमेशा ख्याल रखना है। जैसे यहाँ पे सुपर सिक्सटी क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक दे रखा है, सिंपल क्वेश्चन है, क्लास का ही क्वेश्चन है आपका है। तो आपने देखो यहाँ पे जिस पे एडजस्टमेंट है, फॉर एग्जाम्पल डेप्रिसिएशन तो किस पे, लैंड एंड बिल्डिंग पे आपका, फिर आपने इन्वेस्टमेंट के ऊपर एक है आपको, इनकम टैक्स के ऊपर है, ठीक है। तो आपने देखो वर्किंग नोट मैंने यहाँ पे बनाया रखूंगा, एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अपन हमेशा बनाते हैं to find out the profit before tax, ठीक है। अब आपने प्लांट एंड मशीनरी पे इक्विटी शेयर कैपिटल की भी उस पर कुछ एडजस्टमेंट होगा, यहाँ पे इक्विटी शेयर कैपिटल पे भी कुछ, यस इक्विटी शेयर कैपिटल पे आपका है यहाँ पे, ठीक है। तो उस पर एक इक्विटी शेयर कैपिटल पे आपका बना हुआ इन्वेस्टमेंट के ऊपर प्रोविजन फॉर टैक्स, जिस जिसके ऊपर तो उसके अकाउंट बना लो पहले। तो अब आपने अकाउंट बना लिया तो बड़ा सिंपल होता है बेटा। देखो इक्विटी आपने जिनके अकाउंट बना उसके अकाउंट में लिखेंगे। अब ये आपका ओपनिंग है और ये आपका क्लोजिंग, तो ओपनिंग था दस लाख, क्लोजिंग है बारह लाख पचास, तो कैपिटल के क्रेडिट बैलेंस होते हैं। तो देखो यहाँ पे ओपनिंग मैंने लिखा दस लाख और क्लोजिंग लिखा बारह लाख पचास हजार। उसके बाद है बच्चों कैपिटल रिजर्व अकाउंट वैसे बनाया नहीं लेकिन बना लेना चाहिए रफली, उसमें भी कुछ एडजस्टमेंट है। कैपिटल रिजर्व को ओपनिंग है जीरो और क्लोजिंग है दस हजार, तो मैंने बना यहाँ पे नहीं बनाया लेकिन एक रफली यहाँ पे कैपिटल रिजर्व का एक बना लेता हूँ, ठीक है। कहाँ बनाऊँ मैं, कहाँ बनाऊँ, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट से कुछ रिलेटेड, मैं यहाँ पे कैपिटल रिजर्व अकाउंट है, तो ओपनिंग क्रेडिट बैलेंस होते हैं, ओपनिंग है जीरो और क्लोजिंग है उसका कितना दस हजार, ठीक है। उसके बाद है बच्चों फिर यहाँ पे फिर यहाँ पे कह रहा है आपसे कि आपका profit and loss account opening है फोर लाख और क्लोजिंग है फोर लाख एटी, तो आप देखो पीएनएल अकाउंट अपन ने बनाए, क्रेडिट बैलेंस है, ओपनिंग है फोर लाख, क्लोजिंग है आपका फोर लाख एटी थाउजेंड। फिर वो आपसे कह रहा है यहाँ पे देन उसके बाद लोन आपने लिए चार लाख, पांच लाख ओपनिंग तक क्लोजिंग है चार लाख, तो आपने एक लाख रुपए का लोन पे करे, रीपेमेंट ऑफ लोन, तो वो आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो इसमें आपको लोन रीपेड आपका दिख जाएगा एक लाख रुपए। उसके बाद वो आपसे कहता है बेटा कि क्रेडिटर था आपका ओपन, देखो इसको याद रखना, current liability, current asset, current liability, increase decrease, minus plus plus minus, इसको क्या रखना। अब आपका पांच करंट लाइबिलिटी पांच लाख से कम हो गया चार लाख हो गया, तो करंट लाइबिलिटी डिक्रीज हुई, माइनस करना एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए ऑपरेटिंग एक्टिविटी में देखो एक लाख रुपए माइनस कराऊंगा, डिक्रीज इन क्रेडिटर एक लाख, इतना सिंपल चैप्टर। उसके बाद बेटा प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट बना, ओपनिंग है पचास, क्लोजिंग है साठ हजार, तो इस क्रेडिट बैलेंस होता है इसकी, तो ओपनिंग पचास और क्लोजिंग आपने सिक्सटी थाउजेंड। उसके बाद एसेट साइड आपका लैंड एंड बिल्डिंग ओपनिंग है चार लाख, क्लोजिंग है थ्री लाख एटी। वैसे इसका अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं थी क्योंकि एक ही एडजस्टमेंट है डेप्रिसिएशन का, लेकिन मैं यहाँ पे बना लेता हूँ। ओपनिंग है चार लाख रुपए, एसेट एसेट के डेबिट बैलेंस होते हैं, क्लोजिंग है आपका तीन लाख अस्सी हजार रुपए लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है। उसके बाद है मशीनरी ओपनिंग सेवन लाख फिफ्टी, क्लोजिंग है नाइन लाख ट्वेंटी, तो ओपनिंग आपने लिखे सेवन लाख फिफ्टी, क्लोजिंग लिखे नाइन लाख ट्वेंटी। उसके बाद है बच्चों यहाँ पे <clears throat> इन्वेस्टमेंट एक लाख और ओपनिंग एक लाख, क्लोजिंग पचास हजार, तो आपने ओपनिंग लिखी एक लाख और क्लोजिंग लिखी पचास हजार। उसके बाद वो आपसे कहता है कि स्टॉक है करंट एसेट आपकी दो तीन लाख से कम होकर दो लाख अस्सी हो गई, तो करंट एसेट डिक्रीज हो गई तो प्लस करेंगे बीस हजार रुपये, तो आपने यहाँ पे बीस हजार रुपये से क्या करें, यहाँ पे बीस हजार रुपये से आपने स्टॉक को प्लस करें। अब उसके बाद है यहाँ पे <clears throat> सन्ड्री डेटर्स आपका ओपनिंग है चार लाख और क्लोजिंग है चार लाख बीस, तो ओपनिंग है चार लाख क्लोजिंग है चार लाख बीस, तो बीस हजार से आपका सन्ड्री डेटर्स बढ़ा, इंक्रीज हुआ बीस हजार से, तो आप उसको बीस हजार से यहाँ पे माइनस करेंगे, तो बीस हजार से आपने इसको यहाँ पे माइनस करें ट्वेंटी थाउजेंड, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपका कैश इन हैंड, आपको सिखाया था मैंने कि कैश इन हैंड और कैश, जो आपको कैश एंड कैश ओपनिंग और क्लोजिंग लिखते हैं, तो ओपनिंग दो और तीन, cash in hand cash in bank दोनों कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है, दो और तीन पांच और एक लाख दस और एक लाख सॉरी एक लाख चालीस और चार लाख दस हजार। तो आप यहाँ पे देखोगे आपने ओपनिंग बैलेंस से पांच लाख लिखी, कैसा है आपका पांच लाख, दो और तीन, दो लाख और तीन लाख, दो लाख और तीन लाख, ये आ गया आपका पांच लाख, और ये जो था आपका एक लाख चालीस हजार और एक और कितना है आपका वो चार लाख दस हजार, ये क्लोजिंग, तो पांच लाख पचास ओपनिंग क्लोजिंग। इनका डिफरेंस अगर देखो पचास, तो आंसर अपना पचास ही आना चाहिए तीनों एक्टिविटी का। अब देखो उसके बाद उसने कहा कि डेप्रिसिएशन लैंड एंड बिल्डिंग पे चार्ज किया, आपने एंट्री पास करे, तो बस एंट्री पास करे, depreciation account debit land and building, तो आपने बीस हजार से क्रेडिट करते क्लोज भी हो गया, लेकिन डेप्रिसिएशन पीएनएल में क्या होगा, वो नॉन कैश आइटम है, प्रॉफिट कम होगा तो नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स को अपने को ऐड करना रहेगा, तो बीस हजार रुपये सब बढ़ाएंगे, दो डेप्रिसिएशन होंगे तो ये बीस हजार एक, ठीक है। उसके बाद फिर देख company sold investment at a profit. अब उसने देखो ये बताया कि आपने प्रॉफिट पे बेचे, प्रॉफिट पे बेचे, तो आपकी एंट्री क्या पास होती है, इन्वेस्टमेंट बेचते तो, तो bank account debit to investment account, ये आप एंट्री पास करते बेटा, और प्रॉफिट की एंट्री पास करते फिर investment account debit to PNL account, ये एंट्री पास होती। लेकिन इस क्वेश्चन में कहते हैं कि प्रॉफिट हुआ दस हजार का, उन्होंने पीएनएल में क्रेडिट नहीं करे, उन्होंने कैपिटल रिजर्व में क्रेडिट करे, तो पीएनएल में क्रेडिट नहीं करे, एक्चुअल मैंने कैपिटल रिजर्व में क्रेडिट करे। अब कितने में बेचे वो अपने को नहीं बताया, लेकिन वो अपन फाइंड आउट कर लेंगे मिसिंग फिगर।
तो आपने कैपिटल रिजर्व में क्रेडिट करे वो कह रहा है आपसे, तो investment account debit to capital reserve, और ये जो आपने बेचने की जो है वो बैलेंसिंग फिगर आ जाएगी कितने में बेचे वो बताया नहीं क्वेश्चन में। देखो इन्वेस्टमेंट अकाउंट में आपने डेबिट करे दस हजार से और कैपिटल रिजर्व को आपने दस हजार से क्रेडिट करे, तो कैपिटल रिजर्व अकाउंट भी आपका यहाँ पे क्लोज हो गया। अब आपकी ना ठीक है बैलेंसिंग फिगर आएगी कितने में बेचे वो अपन मैं निकाल लेता हूँ। अब यहाँ पे देखो आपने income tax provided during there, अब प्रोवाइडेड पेड में फर्क होता है बेटा, अगर उसने प्रोवाइडेड कहा तो एंट्री पास होगी पीएनएल टू प्रोविजन, और अगर पेड बोला तो उसका मतलब होता है provision account, provision for tax account debit to bank account, ये एंट्री पास होती है, ठीक है। तो फर्क है दोनों में। तो प्रोवाइडेड बोला पीएनएल अकाउंट, और सेकंड पार्ट में तो आपको सिखाया था, आपको अभी बताया मैंने बेटा, ये सेकंड पार्ट में यहाँ पे टैक्स पीएनएल, प्रोवाइड बोला पीएनएल अकाउंट डेबिट सेकंड पार्ट में, तो ये सेकंड पार्ट यही बना रहे हैं हम। तो ये देखो आपने फिफ्टी फाइव थाउजेंड डेबिट करे, ठीक है, सेकंड पार्ट पीएनएल का, और PNL account debit to provision for tax account, तो प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट का आप क्रेडिट कर दो, प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट का आपने फिफ्टी फाइव थाउजेंड से क्रेडिट कर दिया। उसके बाद during the year company purchase machinery दो लाख पच्चीस की मशीनरी परचेज करे, तो मशीनरी अकाउंट डेबिट दो लाख पच्चीस हजार से आपने डेबिट करे टू, आपने ना एक लाख पच्चीस हजार रुपए कैश में पे करे, तो कैश में आपने एक लाख पच्चीस हजार पे करे, और आपने इक्विटी शेयर कैपिटल कितने की इशू करे, आपने रिमेनिंग आपने एक लाख रुपए की इक्विटी शेयर कैपिटल दे दी, तो आपका कैश एक्चुअल आउटफ्लो सिर्फ एक लाख पच्चीस ही हुआ बेटा। तो पहले आप मशीनरी अकाउंट को डेबिट करो दो लाख पच्चीस से, तो आपने मशीनरी को डेबिट करे दो लाख पच्चीस, एक लाख पच्चीस अगेंस्ट कैश, एक, एक लाख अगेंस्ट इक्विटी, तो machinery account debit to cash account, आपने पे करे तो payment for purchase of machinery that is investing activity, तो आपने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी एक लाख पच्चीस लेके गए, और मशीनरी को क्रेडिट करते हो आप मशीनरी को जाके, सॉरी नॉट मशीनरी, आपने क्या दी इक्विटी शेयर कैपिटल दी, तो इक्विटी शेयर कैपिटल को आप जाके क्रेडिट करो तो एक लाख रुपए, सिंपल। अब कुछ भी नहीं, जो अकाउंट बनाए उसकी बैलेंसिंग फिगर निकालो और लिख दो कैश फ्लो में बैलेंसिंग फिगर है एक लाख पैंतीस, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एक लाख पैंतीस हजार रुपये आ गया। उसके बाद यहाँ पे प्लांट एंड मशीनरी की बैलेंसिंग फिगर है फिफ्टी फाइव, डेप्रिसिएशन फिफ्टी फाइव, तो आपने फिफ्टी फाइव लिख दी यहाँ पे। अब उसके बाद यहाँ पे इक्विटी शेयर कैपिटल का बैलेंसिंग फिगर आपका एक लाख पचास हजार रुपए, उतने के आपने शेयर्स इशू करे, issue of shares financing activity, ये आपने यहाँ पे लिख दी। उसके बाद आपके इन्वेस्टमेंट का ये आपका सिक्सटी थाउजेंड, ये बैलेंस है सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट सिक्सटी थाउजेंड, तो ये सिक्सटी थाउजेंड इन्वेस्टिंग एक्टिविटी यहाँ पे लिखे, और आपने बस प्रोविजन फॉर टैक्स आपका डेबिट साइड शॉर्ट दिया, that you paid, you paid, you debit to provision for tax when we pay, तो आपने यहाँ पे पे करे, how much we paid, third forty five thousand balancing में, तो pay income tax paid that is forty five thousand, कहाँ गया भाई ये फोर्टी फाइव, डन, या ये आगे फिगर, दैट्स इट, इतना सिंपल है आपका। मगर आप अपन बच्चे इसको रट रटे रटे जाते, इसको जाके इनडायरेक्ट मेथड के फॉर्म में रटने का उसमें कुछ है नहीं, कंसेप्ट आपको समझना रहेगा। अब उसके बाद छोटी छोटी दो चीज, अगर आपने कभी बिजनेस परचेस करे कोई, ठीक है, अमलगमेशन चैप्टर पढ़े बेटा, बिजनेस परचेस करते हो वो अपना ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं होती आपकी, वो वो कौन सी एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, एक चीज आपने ख्याल रखना। और आपने अगर आपने कोई बिजनेस का पार्ट को बेचे या कोई बिजनेस के पार्ट को आपने खरीदे तो नेट ऑफ करके नहीं पता, उसका सेपरेटली अपने को बताना था, not to be netted off, मतलब जो बेचे वो अलग और जो खरीदे वो अलग, ठीक है।
अब याद रखें जब आप कोई बिजनेस खरीदते हो तो आप उसमें करंट एसेट करंट लायबिलिटी भी आपके पास आ जाती है, तो आप वो चेंज इन वर्किंग कैपिटल का जो कंपैरिजन करते हो ना, आपका करंट एसेट करंट लायबिलिटी का जो होता है इंक्रीज डिक्रीज, उस वो इस ये वाली current asset current liability consider नहीं करना। उसमें कौन सी, जो आपने बिजनेस परचेस करते वक्त की, उसका भी एक लॉजिक है बेटा। आप वो पीएनएल अकाउंट जब आपको बिजनेस परचेस करते हैं एब्जॉर्प्शन की, तो आपने वेंडर कंपनी के करंट एसेट करंट लायबिलिटी ली, तो मेरे पीएनएल अकाउंट में इफेक्ट नहीं किया ना करंट एसेट करंट लायबिलिटी का। मगर नॉर्मली मैं कोई current asset for example creditor, तो purchase account debit to creditor, debtors purchase account debit to creditor, debtors का क्रेडिट सेल, तो आपका उसके debtors account debit to sales account, तो वहां पे मेरा पीएनएल में इफेक्ट जा रहा है। लेकिन आपने वेंडर कंपनी को जब टेक ओवर करे बेटा, तो आपने जहां पे खरीदी तो उसकी करंट एसेट करंट लायबिलिटी आपकी हुई जरूर है, लेकिन क्या आपके कोई प्रॉफिट पे फर्क पड़ रहा है कि उससे कोई पीएनएल में कोई इफेक्ट जा रहा है कि नहीं, इसलिए उसको यहाँ पे कंसीडर अपन करना नहीं। वैसे थ्योरी आज तक इस पर आया नहीं क्वेश्चन, लेकिन समझाने के लिए मैं आपसे कह रहा हूँ। एक और चीज बेटा, अब क्या होता है कि कभी कभार आपने ये एएस इलेवन में भी देखा कि आप एक्सचेंज गेन और लॉस होता है, बस to make it simple I am telling you, बस एक्सचेंज गेन और लॉस अगर कोई आपके अकाउंट में पैसा रखा हुआ है डॉलर में, तो जिस तारीख को जो है तो उस तारीख पे अपन लिख, लेकिन एएस इलेवन आपसे कहता है कि उसको बैलेंस शीट डेट पे मॉनेटरी आइटम तो क्लोजिंग रेट उसके लिए यूज करना, तो आप बुक्स ऑफ अकाउंट में उसको क्लोजिंग रेट यूज करोगे क्योंकि एएस इलेवन आपसे कहता है। लेकिन एएस थ्री कहता है एक्चुअल में कोई कैश का इनफ्लो और आउटफ्लो नहीं हुआ है, तो कैश फ्लो स्टेटमेंट में आप उसका इफेक्ट नहीं देना। अगर मैं कैश फ्लो स्टेटमेंट में उसका इफेक्ट नहीं देता हूँ और आप बुक्स ऑफ अकाउंट में उसको क्लोजिंग रेट पे लिख रहे हो, तो इफेक्ट डिफरेंस तो आएगा मेरे कैश फ्लो स्टेटमेंट में और बुक्स ऑफ अकाउंट के बैलेंस में, तो उसमें डिफरेंस आएगा, तो वो कहते हैं रिकंसाइल करके कैश फ्लो स्टेटमेंट में नीचे आप आखिरी में एज ए नोट करके आप वहां पे बता दो कि रिकंसाइल, क्योंकि बुक्स ऑफ अकाउंट में क्यों और हमारे इसमें डिफरेंस क्यों आ रहा है। So this is all about accounting standard 3 cash flow statement, जिसके सेपरेट एक क्वेश्चन इंस्टीट्यूट 10 से 12 नंबर का आपसे पूछ सकता है, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा इस, इस चैप्टर का हमारा रिवीजन यहाँ पे कंप्लीट होता है, और if you find it good आप अपने फ्रेंड से जरूर शेयर करा करो और सब्सक्राइब इस चैनल को जरूर करो। अगर if you like this video comment on it और ऑल द बेस्ट। बस इसी तरीके से आप क्विक रिवीजन होना चाहिए। हमने 41 में से सारे कंसेप्ट इस चैप्टर के कर लिए, और जो आपको रेगुलर बैच है, ईओ बैच वाले मेरे स्टूडेंट, आपको मैं एलएमएम जो बताया बस उसको आपको पढ़ना रहेगा, that is more than enough. तो यहाँ पे हमारा रिवीजन इस चैप्टर खत्म होता है। Take care all of you, bye bye.